नमस्कार, मैं प्रिय रंजन और डिस्कस करेंगे gtl infra और साथ में ही जो दूसरा स्टॉक डिस्कस करेंगे वो है HFCL। मैंने हमेशा से कहा है कि GTL infra fundamentally बिल्कुल डल है, जो भी है टेक्निकल है, पेनी स्टॉक है, वॉल्यूम्स काफी हाई होते हैं, छोटे क्वांटिटी में आप निवेश कर सकते हैं। लेकिन HFCL fundamentally strong है, अंबानी की स्टेक है और ये एक वेल परफॉर्मिंग स्टॉक लगता है। और इस समय 52 वीक हाई को ब्रेकआउट करा, तो दोनों ही स्टॉक को टेक्निकली समझे। उससे पहले प्रीमियम टेलीग्राम को ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन के लिंक से अकाउंट ओपन कर लेंगे। HFCL ने पास्ट 5 डेज में 11% की और 1 मंथ में 15% की ट्रेंड, 1 ईयर के 40% और 6 मंथ के 53% रिटर्न दिखे हैं। पास्ट 2 ईयर से कंसोलिडेट फॉर्म में रहा। एक बड़ा अपडेट इसके लिए ये है कि 25 जनवरी को क्वार्टरली नंबर्स हैं, इसको थोड़ा याद रखेंगे। इसके अलावे हायर वॉल्यूम के साथ देखेंगे तो ब्रेकआउट हुआ है और HFCL यहाँ पिछले 2 ईयर से 2 ईयर के कंसोलिडेट फॉर्म को ब्रेकआउट करा। मुझे लगता है कि ये एक कैंडिडेट है जहां 120 से 150 प्लस तक का टारगेट मुझे दिखता है। बात रही वीकनेस का, तो 82 84 के एक डिमांड जोन है, तो आप 82 के नीचे के एसएल को अगर आप फॉलो कर सकते हैं तो ये एक बड़ा ट्रेंड यहां से दिखा सकता है। दूसरी बात gtl infra देखें तो एक रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। सेम रेजिस्टेंस इसने यहाँ टेक्निकली देखेंगे तो यहाँ फेस करा था, सेम रेजिस्टेंस अगेन इसी रेजिस्टेंस को फेस कर रहा है। तो मुझे लगता है कि अगर आप बाइंग करते हैं तो इस स्टॉक में 1 रुपीज 60 पैसे 35 रुपीज इस जोन में बाइंग करें, जहां आपका टारगेट 2 रुपीज 60 पैसे का पहला टारगेट हो सकता है और दूसरा नियर अराउंड 4 रुपीज का हो सकता है। और यहाँ मैं 4 रुपीज इसीलिए कह रहा हूँ, यहाँ आप टारगेट देखेंगे और एसएल जो है 1 रुपीज के आसपास के एसएल को लगा करके ले सकते हैं। लेकिन GTL ऐसा स्टॉक फंडामेंटली है जैसे इस स्टॉक में बड़े पैसे लगाने से थोड़ा बचना चाहिए।